नरक का नाम सुनते ही हमें परलोक की याद आती है। हमारे हिसाब से नरक एक ऐसी जगह है जहां व्यक्ति को अपने बुरे कर्मों का फल दिया जाता है। अगर मैं कहूं कि एक नरक मनुष्य लोक में भी है तो आप विश्वास नहीं करेंगे। मनुष्य लोक में जो नरक है वहाँ बिना किसी गुनाह, गलती, बुरे कर्मों को न करने पर भी मरने से पहले जीती जागती अवस्था में क्रूर दंड दिया जाता है। तो आपको आश्चर्य होगा कि ऐसी नरक कहाँ है, किसने बनाई, क्यों बनाई, किस लिए बनाई। मनुष्य तो फिर भी मरता है, फिर उसे दंड स्वरूप नरक मिलती है। मनुष्य लोक की नरक का प्राणी तो जीवित अवस्था में असहनीय दर्द को झेलते हुए मरता है। तो आप जानना चाहेंगे ऐसी नरक कहाँ है और वो प्राणी कौन से हैं। ऐसी नरक मनुष्य द्वारा निर्मित स्लाटर हाउस या कत्ल खाना है, जहां लाखों पशुओं को बिना किसी सजा के, गुनाह के तड़पा तड़पा कर, इलेक्ट्रिक शॉक देकर, सिर पर हथौड़े या लोहे की रॉड से वार करके, आरी से गले पर वार करके बहते हुए खून के साथ उल्टा लटका कर उल्टा लटका दिया जाता है। फिर फिर उसी अवस्था में दो चार और वार किए जाते हैं ताकि उनके मुंह से वेदना भरी आवाज़ न निकले। इन निर्दयता, क्रूरता से मारने वाला व्यक्ति जानवरों के लिए राक्षस या काल बनकर आता है और जहां उसे मारा जाता है वो जगह नरक से कुछ कम नहीं है। जीवित अवस्था में उबले पानी में फेंक कर उन्हें तड़प कर मरने के लिए छोड़ दिया जाता है। फिर उनके मांस को ऐसा काटा जाता है जैसे फिर उनके मांस को ऐसे काटा जाता है जैसे साग सब्जी काट रहे हो। इसलिए ये मूक प्राणी जीवित अवस्था में ही मनुष्य रूपी राक्षस के द्वारा नरक जैसी वेदना भोगते हैं। उनको जिस ढंग से मारा जाता है उसका एक अंश भी मनुष्य झेल नहीं पाएगा और दुख और दर्द से कराह उठेगा। तो सोचकर देखिए, वो पशु जो बेबस है, बोल नहीं सकता, अपनी रक्षा खुद नहीं कर सकता, उसे ये राक्षस मनुष्य किस किस तरह से दुख देता है। देखने मात्र से रूह कांप उठती है। छोटी मोटी नरक के सैंपल तो आपको गली मोहल्ले में भी देखने को मिल जाएंगे, जहां कसाई मुर्गी व चूजे को पिंजरे में बंद करके रखता है दूसरों की जीभ की हवस मिटाने के लिए और खरीदार के आते ही उसका हलाल कर देता है। इस मुर्गे ने जीते जी नरक का दुख दुख देख लिया।
इस चालाक राक्षसी मनुष्य का दिमाग केवल शेर और चीता जैसे जानवर ही ठिकाने लगा सकते हैं, क्योंकि शेर और चीता को भी मनुष्यों का मांस अच्छा लगता है। इन जानवरों को छोड़ देना चाहिए इन कसाईयों के बीच। शेर चीता की क्रूर नज़र ही इन कसाईयों की अकल ठिकाने लगाने में मदद करेगी। जब अपनी जान पर आएगी तब एहसास होगा दूसरों के दर्द का, दूसरों की तकलीफ़ का। दूसरों पर छुरी चलाने से पहले अपनी एक अंगुली काट कर देख लें। किसी का पूरा शरीर काटने से पहले या फिर अपने बच्चे पर ही एक्सपेरिमेंट करके देख लें, पता चल जाएगा चाकू का वार कैसा होता है, आपका बच्चा सह पाता है या नहीं। आपका बच्चा प्यारा बच्चा, जानवर के बच्चे बस ऐसे ही। ऐसे निर्दयी लोगों की वजह से ही प्रकृति कभी भूकंप, कभी सुनामी, कभी बाढ़, कभी आग तो कभी महामारी फैलाकर अपने पशुओं पर हुए अत्याचार का बदला लेती है। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।